हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दिव्यांशु कुमार और मैं आपका physics मेंटर आपके हमारे इस चैनल पे जिसका नाम है Motivbeing. तो आज हम आपके लिए लेके आ चुके हैं बिल्कुल एक नया टॉपिक, एक पुराने चैप्टर से जिसका नाम है magnetic effect of electric current. तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कि जब हम लोग एक इलेक्ट्रिक कंडक्टर लेते हैं, मान लीजिए एक वायर को हम लोग किसी बैटरी के साथ कनेक्ट कर देते हैं और वो वायर इंसुलेटेड वायर रहता है, तो वो एक जो वायर रहता है वो magnetic फील्ड अपने आसपास जनरेट कर लेता है और वो हम लोग इजीली डिमॉन्स्ट्रेट भी कर सकते हैं। तो इसका डेमोन्स्ट्रेशन हम लोग किस प्रकार से कर सकते हैं, चलिए आइए देखते हैं आज के हमारे इस लेक्चर में। तो पहले इसको हम लोग डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए हम अपना ब्लैक पेन ढूंढेंगे। तो पहले हम लोग क्या करेंगे कि एक हमारा डायग्राम बना लेंगे, ठीक है। तो उस डायग्राम में क्या देखते हैं, हम लोग एक सर्किट बना लेते हैं। सर्किट डायग्राम, यहाँ बैटरी एक स्विच रहेगा और फिर से हमारा पेन खत्म हो गया तो हम फिर से हम लोग एक स्विच ले लेंगे, ठीक है। और इस स्विच को फिर हम लोग कनेक्ट करेंगे एक बैटरी से, ठीक है, एक बैटरी से कनेक्ट किए और उसके बाद फिर हम लोग इसको एक कंडक्टर से, वायर से कनेक्टेड, ये मान लीजिए हमारा एक वायर है, एक रेसिस्टेंस लगा देते हैं नाम के लिए, ठीक है। तो ये हमारा टिपिकल कंडक्टर हो गया, मतलब टिपिकल सर्किट हो गया। अब इस सर्किट में हम लोग क्या करेंगे, करंट फ्लो करेंगे। करंट किस तरह से फ्लो करेगा, from higher potential to lower potential, यानी कि पॉजिटिव से निकलेगा करंट और नेगेटिव की तरफ फ्लो करते चला जाएगा, ठीक है। जब हम लोग इस स्विच को कनेक्ट करेंगे, ये जरूरी बात है कि जब हम लोग स्विच को कनेक्ट करेंगे तो हमारा करंट फ्लो करने लगेगा। तो जब भी अगर हम लोग इस क-, ये कंडक्टर को देखेंगे, जब हम लोग इस कंडक्टर को देखेंगे तो ये हम अपने आसपास magnetic फील्ड को प्रोड्यूस कर रहा होगा। और ये चीज जानने के लिए कि ये magnetic फील्ड प्रोड्यूस कर रहा है, हम लोग कुछ नहीं करेंगे, बस एक मैग्नेट ले लेंगे, मैग्नेट कहते हैं, एक कंपास ले लेंगे और इस कंपास को इस पे प्लेस करेंगे, इस वायर पे प्लेस करेंगे वायर के जस्ट ऊपर, तो उसका जो वायर का जो भी नीडल रहेगा वो डिफ्लेक्ट करेगा। अब भाई हम लोग को पता है कि ये जो नीडल है वो ऐसे तो डिफ्लेक्ट करेगा नहीं जब हमारा नॉर्मल पे रखा हुआ है और हम लोग उसको हिलाएं और वो डिफ्लेक्ट कर गया, ऐसा तो होता नहीं है। ये तभी हो सकता है जब ये जो हमारा वायर है इसके चारों तरफ, इसके चारों तरफ या इसके आसपास में magnetic फील्ड प्रोड्यूस हो रहा हो और ये जो magnetic फील्ड है वो इसके इन्फ्लुएंस में आ रहा है, नीडल के magnetic फील्ड के इन्फ्लुएंस में आ रहा है और वो हमारा डिफ्लेक्शन शो कर रहा है। अब हम लोग क्या देखेंगे कि जब हम लोग इस बैटरी को, बैटरी को फ्लिप करते हैं या फिर डायरेक्शन ऑफ करंट को चेंज करते हैं, जो कि हम लोग अपने अगले फिगर में देख लेते हैं। माना कि फिगर उतना अच्छा नहीं है बट अभी काम चलाने के लिए ये काफी है और आपको इससे समझ में भी आ रहा होगा। ये स्विच हो गया हमारा, ये स्विच से अब हम लोग क्या कर रहे हैं, बैटरी कनेक्ट कर रहे हैं, फ्लिप कर दिए हैं और यहां से हम अपना रेसिस्टर लगा ले रहे हैं।
और ये हमारा हो गया कंडक्टर जिसके अबाउट हम लोग देखेंगे। तो अब करंट किधर से जा रहा होगा? अब करंट इधर से ऐसे जा रहा होगा from higher potential to its lower potential, ठीक है। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक magnetic फील्ड लगा रहे होंगे, सॉरी magnetic कंपास या magnetic नीडल लगा रहे होंगे। अब हम लोग क्या देखेंगे कि ये जो हमारा डिफ्लेक्शन इस तरह से था, डिफ्लेक्शन बिल्कुल चेंज हो जाएगा या फिर अपोजिट डायरेक्शन में शो करने लगेगा, डिपेंडिंग अपॉन कि हम लोग आगे पढ़ रहे होंगे किस तरफ नॉर्थ बन रहा है, किस तरफ साउथ बन रहा है, जिसके हिसाब से ये चेंज होता है, ठीक है। तो अब हम लोग को ये तो समझ में आ गया कि हाँ, ये जो डिफ्लेक्शन हो रहा है हमारे इस कंडक्टर के magnetic फील्ड के कारण हो रहा है। अब magnetic फील्ड कारण हो रहा है तो यहाँ पे magnetic फील्ड भी होना चाहिए, और ये magnetic फील्ड आ किस कारण से रहा है, क्योंकि इसके थ्रू, ये बैटरी के थ्रू इसमें करंट फ्लो कर रहा है और करंट कैरिंग कंडक्टर हमारा magnetic फील्ड प्रोड्यूस करता है। That's it, that's so simple. इतना ही बात हम लोगों को इस बात से जानना था, ठीक है। अब हम लोग जानेंगे कि और एक तरीका जिससे हम लोग डिमॉन्स्ट्रेट कर सके कि एक कैरिंग, करंट कैरिंग कंडक्टर जो होता है वो magnetic फील्ड बनाता है, ठीक है। तो अब बेसिकली क्या करेंगे, एक इसी में मान लीजिए हम इस तरह का सेटअप ले लेते हैं डेमोन्स्ट्रेशन 2 में कि हमारे पास एक इस तरह का वायर है, ठीक है। ये हमारा वर्टिकल यानी प्लेन से इस तरह से परपेंडिकुलर, जिस तरह से पेन है उस तरह से वायर जा रहा है, ठीक है। और इसको फिर हम लोग क्या कर रहे हैं कि बैटरी से और रेसिस्ट, बैटरी स्विच से, फिर बैटरी से और फिर रेसिस्टर से आराम से कनेक्ट कर दिए, ठीक है। अब क्या किया हम लोग, ये जबकि परपेंडिकुलर है तो इस तरह से एक प्लेन से, इस तरह से मान लीजिए कि एक प्लेन से ऐसे हम लोग एक प्लेट लगा दिए, ठीक है। ये वायर इस प्लेट को काटते हुए अंदर से जा रहा है जस्ट इस तरह से, ठीक है, बिल्कुल इस तरीका से, ठीक है। ये जस्ट इसको स्लैश करता हुआ एक प्लेन जा रहा है इस वायर के थ्रू, ठीक है। अब ये परपेंडिकुलर वायर है, ठीक है, ये परपेंडिकुलर वायर, ये प्लेन है। अब इस वायर के कारण magnetic फील्ड इसके चारों तरफ जनरेट हो रही होगी, ठीक है, इस, इसके चारों ओर magnetic फील्ड जनरेट हो रही होगी। अब ये जो magnetic फील्ड जनरेट हो रही होगी, ये जैसे ही हम लोग यहाँ करंट पास करेंगे, इस कार्डबोर्ड पर हम लोग आयरन स्प्रिंकल करके रखेंगे। क्या करेंगे, आयरन का जो पार्टिकल्स होता है उस पाउडर को स्प्रिंकल कर देंगे, तो ये थोड़ा-थोड़ा एक कंसेंट्रिक सर्कल जैसा बनाने लग जाएगा, ठीक है, कंसेंट्रिक सर्कल जैसा बनाने लग जाएगा। और जब हम लोग इस कंसेंट्रिक सर्कल के ऊपर magnetic नीडल या magnetic कंपास को रखेंगे तो ये अपने आप को, जो magnetic कंपास का नीडल रहेगा वो अपने आप को इस डायरेक्शन में, मतलब इस फील्ड लाइंस के डायरेक्शन में अलाइन करेगा खुद को, जिससे हम लोग इजीली डिमॉन्स्ट्रेट कर सकते हैं कि ये जो करंट कैरिंग वायर है उसमें magnetic फील्ड होता है। ठीक है, अब हमारा अगला क्वेश्चन क्या आता है, अगला और मुख्य क्वेश्चन आता है what is the direction of magnetic field, what is the direction of magnetic field, direction of magnetic field. ठीक है, तो अब हम लोग के पास एक मतलब अच्छा सा फंडामेंटल एक प्रोसेस बना के दिया गया है, एक छोटा सा ट्रिक बना के दिया गया है जिससे आप लोगों को इजीली पता चल सके कि ये जो डायरेक्शन ऑफ magnetic फील्ड है वो होता क्या है और उसको हम लोग किस तरीके से जान सकते हैं। और उस मेथड का जो नाम है वो है right hand thumb rule, right hand thumb rule. ठीक है, अब right hand thumb rule क्या है कि अगर आपके पास एक वायर है, इसको हम लोग नॉर्मली समझते हैं और बिल्कुल प्रैक्टिकल ढंग से समझने की कोशिश करते हैं। हम लोग एक पेन को एक वायर समझेंगे, ठीक है, ये पेन हमारा एक वायर है, ठीक है। अब इस वायर के अबाउट magnetic फील्ड किस तरीके से बन रहा है इसको जानने का सबसे सिंपल तरीका ये है कि इस मैग्नेट को जिस तरीके हम लोग एक ग्रैब करेंगे, ठीक है ना। पहले क्या करेंगे कि जिधर भी करंट, मान लीजिए कि हमारा कैप के डायरेक्शन में करंट जा रहा है, ठीक है, ये कैप के डायरेक्शन में इधर करंट जा रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे कि इस थंब को अपने करंट के डायरेक्शन में रखेंगे। थंब को हमने क्या किया, करंट के डायरेक्शन में रखा, और फिर इस फिंगर्स को अपने फिंगर्स को फिंगर्स को कर्ल करेंगे। क्या फिंगर को कर्ल करेंगे, और जिस डायरेक्शन में हमारा फिंगर जा रहा है, हम लोग जिस डायरेक्शन में हमारा फिंगर जा रहा है उसी डायरेक्शन में हमारा magnetic फील्ड भी होगा। ठीक है, तो ये ही हमारा right hand thumb rule है जिसके थ्रू हम लोग किसी भी magnetic कंडक्टर के, किसी भी magnetic कंडक्टर के अबाउट का magnetic फील्ड जो होता है उस magnetic फील्ड को प्रिडिक्ट कर सकते हैं या बता सकते हैं कि किस डायरेक्शन में वो है। ठीक है, आई होप कि आप लोगों को समझ में आया होगा। और एक इंपॉर्टेंट बात जो कि आप लोगों ने पिछले लेक्चर्स में भी देखी होगी या मैंने बताया था पिछले लेक्चर में कि कुछ प्रॉपर्टीज होती है, जितना डेंस, जितना डेंस हमारा magnetic फील्ड जो होता है, हमारा magnetic फील्ड लाइन जितने डेंस होते हैं उसका मैग्नीट्यूड उतना ही ज्यादा होता है, और जितने कम डेंस होंगे उसका मैग्नीट्यूड उतना ही कम होगा। ठीक है, ये तो हमने पिछले क्लास में डिस्कस करके रखा ही था।
ठीक है, तो अब क्या होगा कि हम लोग जितना ही दूर, ये जो हमारा हमारा डेमोन्स्ट्रेशन था इसमें हम लोग ये जो हमारा नीडल है इसको अगर सामने रखेंगे तो डिफ्लेक्शन ज्यादा होगा, स्वाभाविक सी बात है ना कि सामने रखेंगे हमारा मैग्नीट्यूड ज्यादा रहेगा तो हमारा magnetic फील्ड फील्ड ज्यादा रहेगा, उसका इफेक्ट ज्यादा होगा जिसके कारण से वो ज्यादा डिफ्लेक्ट कर रहा होगा। जैसे जैसे दूर जाएंगे हमारा magnetic डिफ्लेक्शन कम होते जाएगा क्योंकि मैग्नीट्यूड घट रहा है, दैट्स ऑब्वियस, ठीक है, वो हमें समझना पड़ेगा। तो अब हमारा अगला कॉन्सेप्ट जो आता है वो है कि magnetic फील्ड हम लोग एक सोलेनॉइड में कैसे बताएंगे, एक लूप में, करंट कैरिंग लूप में कैसे बताएंगे। ये भी बहुत ही सिंपल है कि हम लोग एक magnetic लूप ले लेंगे, एक magnetic लूप ले लेंगे, ठीक है, ये हुआ हमारा एक magnetic लूप। तो हमारा टॉपिक क्या है, magnetic लूप में magnetic field in a current carrying loop, ठीक है, जो कि बहुत इजी है, जो हमने पहले पढ़ा है उसी के बेसिस पे हम लोग आगे भी इस चीज़ को बिल्ड करके आपको समझाने की कोशिश करेंगे। ये magnetic लूप है, ठीक है। अब यहाँ से हमारा जो सर्किट बनना रहेगा वो बिगड़ना रहेगा, वो हम उतना अभी हम लोग कंसर्न नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अब इस पे हम लोग मान लिए कुछ करंट इस तरह से जा रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, बिल्कुल सिंपल सा चीज करना है, जिस डायरेक्शन में हमारा करंट जा रहा है उस डायरेक्शन में थंब रखना है। मान लीजिए हम इसके लिए ये चीज को हम लोग इस तरह से एक सी टाइप का हम लोग मान सकते हैं या ओ टाइप का मान करके देखेंगे। अब magnetic लूप है, इसका जो डायरेक्शन है किधर जा रहा है, अपवर्ड तरफ जा रहा है, तो हम लोग थंब को अपवर्ड डायरेक्शन में रखेंगे और फिंगर्स को कर्ल करेंगे, फिंगर्स को कर्ल्स कर्ल करेंगे। तो कर्ल करने के बाद हम लोग देख रहे हैं कि डायरेक्शन हमारा जो जा रहा है इस तरीका से जा रहा है, अंदर की तरफ ऐसे करके सी बना रहा है, ठीक है। तो हम उस तरीका से अपना magnetic फील्ड लाइंस बना लेंगे, जो कि कुछ इस तरीके से दिख रहा होगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से बन रहा होगा। सामने रहेंगे तो हमारा गोल बनता हुआ नजर आ रहा होगा। जैसे जैसे दूर चलते जाएंगे हमारा गोल जो है वो दिखना बंद हो जाएगा, लेकिन क्योंकि दूर बन रहा है, रेडियस बड़ा होते जा रहा है, दूर जा रहे हैं तो फैलने का कोशिश करेगा, बड़ा होने की कोशिश करेगा ताकि डेंसिटी कम हो। और जैसे जैसे दूर जाएंगे डेंसिटी कम होने की कोशिश करेगा, तो हमारा जो सर्कल होगा वो बड़ा बनेगा और हम लोग उसको आधा बना के भी छोड़ सकते हैं, ऐसा कोई बड़ा बात नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा magnetic फील्ड लाइंस, ठीक है, जो कि हम लोग एक करंट कैरिंग लूप में देख सकते हैं। तो हमारा जो बेसिस था, जो बेसिक बात था जिसके थ्रू हम लोग किसी भी कंडक्टर के अंदर बना सकते हैं magnetic फील्ड लाइंस, वो यही है।
अब एक एडिशनल चीज ये बताना चाहूंगा कि इसमें जो magnetic लूप है, नो एडिशनल थिंग। अब, अब जो बात आती है कि ये तो हमने एक बार लूप बना दिया, ठीक है ना। अब हमने इसको अगर हमने रिपीट किया और बहुत सारे लूप्स बना दिए, एक ही वायर को लपेटते गए लपेटते गए लपेटते गए और बहुत सारा लूप, एक सीरीज ऑफ लूप बना दिया, तो अब उस लूप के अंदर कैसा magnetic फील्ड बनेगा, ये भी बात होती है और इंटरेस्टिंग बात होगी, ठीक है। तो अब हम लोग पढ़ेंगे कि magnetic फील्ड जो एक लूप के अंदर हम बनाते हैं, यानी कि सोलोनॉइड के अंदर, वो किस तरह से हम लोग को पता चलेगा, ठीक है। तो magnetic field in mag, I hope कि नजर आ रहा होगा। चलिए ठीक है, magnetic field in a solenoid, ठीक है। एक सोलेनॉइड में अगर हम लोग magnetic फील्ड को पढ़ना है तो हम लोग किस तरीके से पढ़ेंगे, ये चीज हम लोग अब देखने जा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा एज सच कुछ इसमें भी बड़ी बात नहीं है, ये भी हमारे पिछले कंसेप्ट्स के जैसा ही होगा। हम एक magnetic फील्ड लूप ले, एक लूप लेंगे, लूप बनाएंगे इस तरीके से, ठीक है। अब ये कैसे बन रहा है, मैं आपको अगर इमेजिन कराने की कोशिश करूं तो आपने अगर बाइक के सस्पेंशंस देखे होंगे या फिर हमने सॉकर जो होता है ना, साइकिल का सॉकर, तो वो साइकिल का सॉकर कैसे रहता है, स्प्रिंग टाइप का, तो वो स्प्रिंग टाइप का वायर हम लोग लपेट रहे हैं, ठीक है ना। तो वो इस तरीके से ही लपेटा जा रहा है और यहां से हमने करंट को पास किया, करंट को पास किया, ठीक है। करंट इस तरीके से बन रहा होगा। और हम लोग जब देखेंगे तो ये देखेंगे हम लोग बहुत सारे करंट कैरिंग लूप हो रहे हैं, एक एक लूप को हम लोग रिपीट करके बहुत सारा बन रहा है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ से अगर magnetic फील्ड लाइंस को अगर हम लोग ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे या फिर ट्राई करेंगे तो हम लोग देखेंगे कि अंदर में जो लाइंस बनेंगी वो ऐसे करके ऐसे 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 पार हो रही होंगी, क्योंकि हम लोग जब इसका लाइन देखेंगे, ये देखो ऐसे करके जा रहा है, यानी कि आगे है तो थंब को हम लोग आगे रखें तो इस तरीके से बन रहा है। तो इसी तरीके से हमारा सर्कुलर कुछ समथिंग लाइक इस तरह का magnetic फील्ड लाइंस बन रहा होगा, एक सर्कुलर जो कि अंदर में अगर हम लोग देखेंगे तो वो पैरेलल फॉर्म में दिख रहा होगा, जो कि बाहर में आकर के फिर बेंड करके एक सर्कुलर क्लोज लूप बना रहा है। क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो magnetic फील्ड लाइंस होते हैं वो एक क्लोज लूप बना रहे होते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारा एक क्लोज लूप बना रहा होगा, लेकिन अंदर में जब हम इन लाइन को देखेंगे तो ये समवॉट पैरेलल होंगे। क्या पैरेलल होंगे, ठीक है। अब जब पैरेलल है तो ये बात तो हमारा कंफर्म हो जाता है ना कि पैरेलल यानी कि मैग्नीट्यूड जो होगा वो कांस्टेंट होगा, ठीक है ना। मैग्नीट्यूड अगर कांस्टेंट है तो magnetic फील्ड लाइंस भी कांस्टेंट होंगी।
ठीक है, magnetic फील्ड लाइंस भी कांस्टेंट होगी। तो ये सब चीजें बहुत सारी बातें हमें क्लियर कर रही है कि जब सोलेनॉइड के अंदर हम लोग देखेंगे तो एक पर पैरेलल लाइंस बन रही होगी, जो कि पैरेलल लाइंस होने के कारण जो उसके बीच का डिस्टेंस होगा इक्वी डिस्टेंस होगा। अब इक्वी डिस्टेंस होगा यानी कि उसका डेंसिटी नियरली नियरली सेम होगा। अब जब डेंसिटी सेम होगा तो उसका मैग्नीट्यूड जो होगा वो कांस्टेंट हो रहा होगा और magnetic फील्ड लाइंस इसी तरह बन रही होगी। एक चीज इसमें और आता है कि अगर हम लोग इसमें मैग्नेट एक मेटल या फिर कोई भी सॉफ्ट आयरन कोर इसके अंदर डालेंगे तो वो जो सॉफ्ट आयरन कोर हो जाएगा वो भी मैग्नेटाइज्ड हो जाएगा या फिर और अच्छे तरह से एक वेल माने बढ़िया मैग्नेट की तरह वो काम करेगा, ठीक है ना। तो उसको हम लोग कहते हैं inducing magnetic, magnetic properties in I soft iron core, ठीक है ना। तो सॉफ्ट आयरन कोर में जब हम लोग magnetic प्रॉपर्टीज इंड्यूस कर रहे हैं तो वो हम लोग सोलेनॉइड के थ्रू कर सकते हैं। हम लोग जस्ट क्या करेंगे कि ये जो सोलेनॉइड रिंग बना रहा है उस रिंग के अंदर उस magnetic सॉफ्ट कोर को, सॉफ्ट आयरन कोर को, सॉरी magnetic कोर बोल रहा हूं, सॉफ्ट आयरन कोर को इंसर्ट कर देंगे, जिसके कारण से वो भी एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लग जाएगा, क्योंकि magnetic फील्ड लाइंस उसके थ्रू भी पास हो रही होंगी, ठीक है। I hope कि मैंने जितने भी बातें आज आपको समझाई है वो बहुत ही ज्यादा क्लियर हो गई होगी। तो आ-, इसी के साथ आज के लेक्चर को हम समाप्त करते हैं और आपसे मिलेंगे हम अगले लेक्चर में, जिसमें हम लोग इसके अगले टॉपिक्स के बारे में बात कर रहे होंगे। Thank you.